शुरू करते हैं आपका एट्थ क्लास का चैप्टर नंबर सेकंड वसंत की बुक का लाख की चूड़ियाँ। तो आज जैसा कि आप लोग जानते हैं, आज की जो लेडीज़ है, जो चूड़ियाँ पहनती है, वो कांच की होती है या फिर जो नए नए मेटल्स के आते हैं, ये सब पहनते हैं। लेकिन पुराने ज़माने में जो चूड़ियाँ हुआ करती थी, वो आपकी लाख की होती थी। ठीक है, ये आसानी से हाथों के द्वारा बनाई जाती थी, ये मशीनों में नहीं बनती थी। तो इन्हें बनने में समय भी ज़्यादा लगता था और ये बिकती भी बहुत महँगी थी। ठीक है, इस कहानी का मैं आपको सारांश बताऊंगी। क्यों? क्योंकि रीडिंग आप खुद करेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। इसमें सारांश बता के मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर कराऊंगी ताकि आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ जाए। अब देखिए, इसकी स्टोरी ये है कि एक जो आपका लेखक है, जिस स्टोरी को लिख रहा है, जब वो अपनी नानी के घर जाते हैं, वहाँ उसे एक आदमी मिलता है जिसका नाम है बदलू। ठीक है, सब उसे बदलू काका काका कहते हैं क्योंकि जो गांव के होते हैं वो सब काका बोलते हैं, है ना। जब आप दूसरे गांव जाते हैं तो फिर वो आपके मामा या कुछ और लगने लगते हैं। तो वही अपने आप को बताता है कि उसूल के तौर पर मैं, मुझे इन्हें मामा बोलना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये मेरे ननियाल में रहते हैं और ननियाल में जो भी होता है वो हमारे मामा या मौसी ही होते हैं, है ना। अब अगर हम ददियाल जाते हैं तो वहाँ पे जो लेडीज़ होंगी वो हमारी बुआ जी, फूफी होंगी या फिर क्या होंगी, चाचा होंगे, है ना। तो इसी तरह से वो बताता है। फिर वो बताता है कि कितने अच्छे व्यक्ति थे ये, किस तरह से लाख की चूड़ियाँ बनाते थे और लाख की चूड़ियाँ बनने के बाद जो थोड़ी बहुत लाख बच जाती थी उससे वो गोलियाँ बना के कंचे की, जैसे आप लोग खेलते हैं ना कंचे मार्बल जिसे कहते हैं, उसकी गोलियाँ बना के वो दिया करते थे। इसलिए जो लेखक है उनको उनके पास जाना बहुत पसंद था, बदलू काका के पास। फिर वो उनके व्यक्तित्व को बताते हैं कि अगर वो दोपहर में जाता था तो वो किस तरह से, क्योंकि गर्मियों की छुट्टियों में ही जाता था वो दादी के, नानी के घर अपने, तो किस तरह से वो उसको आम बना के खिलाते थे कि भाई पेड़ से जाओ आम ले आओ, आम खिलाओ, है ना। तो इस तरह से उसका बड़ा ख्याल रखते थे, दूध मलाई ये सारी चीज़ें खिलाते थे। तो फिर उसके बाद बताते हैं कि किस तरह से उनकी जो चूड़ियाँ थी वो वहाँ पे गाँव में, उनके गाँव में और आसपास के गाँव में बड़ी फेमस थी। लेकिन फिर क्या हुआ, अचानक से मशीनी युग आ गया। ठीक है, मशीनी युग का मतलब ये है कि पहले ज़माने में काम जो है वो हर चीज़ हाथ से होती थी। जैसे कि मान लीजिए जो दरी है वो भी हाथ से बुनी जाती थी, या आपके जो हम लोग कपड़े पहनते हैं ना, ये भी हाथ से ही बुने जाते थे। लेकिन बाद में क्या हुआ, मशीनें आ गई। जब मशीनें आ गई तो क्या हुआ, वो मशीनें एक आदमी के ज़रिए फटाक से सारा काम जल्दी जल्दी कर देती हैं। हम्म, अब जो दरी को हाथ से बिनने में तीन दिन लगते थे, तीन दिन में एक दरी बिनती थी, ठीक है, अब वो एक वो एक दरी एक मिनट या दो मिनट या हद हो गई दस मिनट, दस मिनट में बन के तैयार हो रही है, है ना। तो क्या जब किसी चीज़ को बनाने में टाइम ज़्यादा लगेगा, समय ज़्यादा खर्च होगा, मेहनत ज़्यादा लगेगी, तो उस चीज़ की कीमत भी ज़्यादा होगी। सेम इसी तरह से लाख की जो चूड़ियाँ थीं उसे बनाने में बहुत मेहनत लगती थी, भाई भट्टी के आगे बैठना पड़ता था गर्मी में, है ना, तो उनकी कीमत भी थी। और फिर बदलू की जो जो चूड़ियाँ थीं लाख की, वो बहुत ज़्यादा फेमस थी, इसलिए वो मुँह मांगी कीमत भी लिया करता था और लोग उसे देते भी थे। लेकिन जब मशीनी युग आ गया, यानी कि जब ये कांच की चूड़ियाँ आ गई, तो क्या हुआ, औरतें उन्हें पहनने लगी। क्यों? क्योंकि वो मशीन से बनाई जाती थी, पतली पतली होती थी, बारीक बारीक होती थी, सुंदर दिखती थी।
इसलिए और फिर क्या हुआ, इनका जो धंधा है वो ख़राब हो गया। मतलब अब इनका जो बिज़नेस था, जो ये चूड़ियाँ बना के बेचते थे, ये सब ख़राब हो गया। जब लेखक वापस आता है गाँव में तो देखता है कि बदलू काका जो है बहुत ज़्यादा मतलब बीमार हो चुके हैं, बहुत कमज़ोर हो चुके हैं। वो उनसे कारण पूछता है कि क्या है, पहले तो पहचान नहीं पाते हैं कि ये कौन है। बाद में फिर वो बताते हैं कि मैं भाई ये हूँ तो वो लेखक को पहचानते हैं अच्छा तुम हो। फिर वो बताता है कि किस तरह से ये मशीनी युग ने हम सबके हाथ काट दिए। हाथ काट दिए इन द सेंस ये नहीं कि हाथ काट दिए। हाथ काट दिए का मतलब ये कि अब बताओ जो वो काम कर रहा है, भाई वो लाख की चूड़ी बनाता था, दिन भर में चार चूड़ियाँ बनाता था, बेचता था, उसे कुछ पैसे मिलते थे। अब जब उसके बदले लाख की चूड़ियों के बदले लोगों ने कांच की चूड़ियाँ पहनना शुरू कर दी लेडीज़ ने तो क्या हुआ, उसकी चूड़ियों की बिक्री ख़त्म हो गई। अब उसका तो बिज़नेस ख़त्म हो गया ना। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनका बिज़नेस ख़त्म हो गया मशीनी युग के चक्कर में, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ बताता है कि किस तरह से फिर उसके बाद वो कांच की चूड़ियों की कुछ बुराइयाँ भी बताते हैं। जैसे यहाँ लिखा है कि बड़ी ख़तरनाक होती हैं, जल्दी टूट जाती हैं, है ना, नाजुक होती हैं, लोग इसलिए पसंद तो कर लेते हैं इन्हें, लेकिन अगर ज़रा सा पैर फिसला गिर गए तो फटाक से वो चूड़ियाँ टूट के आपके हाथ में लग जाती हैं, चुभ जाती हैं, खून निकलने लगता है, है ना। तो वही चीज़ें हैं इस पूरी स्टोरी में, सिंपल सी यही कहानी है कि किस तरह से बेचारा एक अच्छा हंसता खेलता इंसान किस तरह से बर्बाद होता। ठीक है, जहाँ हम तरक्की कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है तरक्की करना, लेकिन ऐसी तरक्की जिससे हम किसी को नुकसान पहुँचाएँ वो तरक्की नहीं है, है ना। वो तो फिर ये है कि हम किसी का पेट काट के अपना पेट भर रहे हैं। और वो यहाँ पे वही हुआ कि भाई बदलू काका जो थे उनका पेट कटा ना, वो उनकी चूड़ियाँ नहीं बिक रही है, अब जब नहीं बिकेंगी तो उनका घर कैसे चलेगा, सोचिए ज़रा आप। हम्म, इसी को पढ़ते हुए एक पिक्चर मैं देख रही थी लास्ट टाइम, बहुत पुरानी है, ब्लैक एंड वाइट मूवी है वो, नया दौर, उसमें भी यही दिखाया गया है कि किस तरह से बेचारे पेड़ हाथ जो मतलब फर्नीचर का काम करते हैं, वो लकड़ी को काटना, हाथ से ही घिसना, हाथ से ही बनाना, बड़ी मेहनत करते हैं, बड़े खुश होते हैं कि भाई हम देखो इतनी अच्छी अच्छी डिज़ाइनें बना रहे हैं। लेकिन वही वो एक शहरी बाबू आते हैं और वो आके क्या करते हैं, वहाँ पे उन सबको हटा देते हैं नौकरी से। सौ पचास लोग जो होते हैं सबको नौकरी से निकाल देते हैं और एक मशीन ले आते हैं और एक आदमी ले आते हैं शहर से, वही उस मशीन को ऑपरेट करता है और जितना काम वो दस दिन में करते हैं वो उतना काम एक दिन में सब करा लेता है। तो क्या है, लोग अपना प्रॉफिट देखने के चक्कर में दूसरे लोगों को क्या कर देते हैं, नुकसान पहुंचा देते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से यहाँ पे ये आपकी जो कहानी है ये ख़त्म होती है। इसमें थोड़ा सा मतलब यही चीज़ें आपको दिखाई गई है कि किस तरह से जो आपका मशीनी युग है वो अगर हमारे लिए अच्छाई लेके आ रहा है तो उसकी कितनी ढेर सारी बुराइयाँ भी है। तो हम इस तरह से कह सकते हैं कि इस पाठ के अनुसार अगर हम इस पाठ को मद्देनज़र रखते हुए बात को जानने की कोशिश करें तो हम ये मान सकते हैं कि मशीनों ने जहाँ पे विकास को बढ़ाया है यानी विकास हुआ है, उसी तरह हम देखें तो दूसरी तरफ जो आपके लघु और कुटीर उद्योग है यानी कि छोटे-छोटे पैमाने पर जो किए जाने वाले उद्योग हैं वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए हैं, है ना। यानी मशीनों के आने से कितने लोगों के जो काम है वो सब छिन गए हैं, है ना। उनके जो काम है वो मशीनों के द्वारा होने लगे, अब उनके पास कोई और तरीक़ा भी नहीं बचा अपनी ज़िंदगी को बसर करने का, ठीक है। तो इस स्टोरी में बस यही सब है कि बदलू किस तरह से आ, मामा किस तरह से बदलू जो है वो कांच की चूड़ियों से जलता है, किस तरह से वो लाख की चूड़ियाँ बनाना पसंद करता है, किस तरह से ये का जो लेखक हैं आपके वो बदलू काका कहते हैं मामा ना कह के, ये सारी चीज़ें देखिए ये आपको एक कहानी के थ्रू ये बताने की कोशिश की गई है कि जिस चीज़ को हम सोच रहे हैं ना कि ये हमारी तरक्की है, ज़रूरी नहीं है कि वो हमारी तरक्की हो तो दूसरे के लिए भी वो तरक्की हो। कभी कदार ऐसा होता है जो चीज़ हमारे लिए तरक्की का बाइस होती है वो दूसरों के लिए बर्बादी का भी कारण बन जाती है, ठीक है। तो अब मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये कहानी अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आ गई है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आई है तो आप लोग एक बार फिर से अपने आप से टेक्स्ट बुक को रीडिंग करें और रीडिंग करके फिर इसको वीडियो को सुनें, ठीक है। उससे फ़ायदा ये रहेगा कि आपको स्टोरी भी समझ में आ जाएगी और आपकी रीडिंग भी अच्छी होगी। अब हम बात करते हैं आपके अभ्यास के प्रश्न की। तो देखिए यहाँ पे आपको कुछ प्रश्न उत्तर दिए गए हैं, पांच प्रश्न दिए गए हैं, है ना। इसके बाद यहाँ पे अनुमान लगाइए, कल्पना कीजिए, ये सब नहीं आता। फिर भाषा की जो बात है ये आपका आता है, तो मैं आपको भाषा की बात पढ़ाऊंगी और इसके अलावा आपके जो यहाँ पे अभ्यास के प्रश्न उत्तर है ये कराऊंगी। कहानी से आगे और अनुमान और कल्पना ये सब नहीं कराऊंगी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ आपके ये शब्दार्थ दिए गए हैं, इनको एक बार देख लेते हैं, फिर उसके बाद क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे और फिर वीडियो को ख़त्म करेंगे। तो देखिए यहाँ पे आपको दिखाया गया है चाव। चाव माने क्या होता है? रुचि, जो चीज़ हमें पसंद हो, ठीक है। पगड़ी, पगड़ी माने क्या होता है? देखिए पगड़ी जो है वो आप सब जानते हैं सर पे पहनी जाती है, ठीक है, कपड़ा। लेकिन पगड़ी जो है वो इज़्ज़त की भी हिंट होती है, मतलब अगर हम देखें ना इज़्ज़त का सिंबल भी होता है कि उसकी पगड़ी उछल गई। पगड़ी उछल गई का मतलब ये थोड़ी ना किसी ने पगड़ी आसमान में उछाल दी, यानी कि उसकी बेइज्जती हो गई, है ना। तो ये इज़्ज़त के सिंबल के तौर पे भी आता है। सलाख, सलाख क्या होता है? यानी धातु की वो छड़ी जिस पे रख के कोई भी मतलब जैसे आप लोग जानते हैं कबाब बनाए जाते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं, या जो चूड़ियाँ वगैरह हैं वो सलाखें टाइप की होती है ना, सरिये टाइप की, उसमें रख के बनाई जाती हैं, ठीक है। इसी तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको और दिए गए हैं, मुंगारी दिया गया है, प्रतक दिया गया है, खपत। खपत माने क्या होता है? जब हम कोई चीज़ बनाने बैठते हैं तो उसको उसको बनाने के लिए किसी चीज़ की कितनी कच्चे माल की कितनी लागत लग रही है उसको खपत कहते हैं। जैसे आप मान लीजिए मैं दिल्ली में रह रही हूँ और मुझे यूपी जाना पड़े तो मैं कार में पेट्रोल डालूँगी ना, तो अब मैं क्या बोलूँगी, मेरी कार में दो लीटर पेट्रोल की खपत हुई या चार लीटर पेट्रोल की खपत हुई, यानी हमारी कार ने इतना पेट्रोल लिया, ठीक है ना। इसी तरह से वस्तु, वस्तु विनिमय, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि वस्तु विनिमय क्या होता है। देखिए जब पैसे ज़मा पिछले ज़माने में जब पैसे नहीं हुआ करते थे ना, तो लोग क्या काम करते थे, एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु ले लिया करते थे। जैसे मान लीजिए आपके पास चावल है, मेरे पास दाल है, ठीक है। अब मुझे चावल की ज़रूरत है और आपको दाल की ज़रूरत है, तो हम क्या करेंगे, हम आपको दो मुट्ठी चावल दे देंगे तो आप हमें दो मुट्ठी दाल दे देंगे, ठीक है। बस अब आप ना हमें पैसे देंगे ना हम आपको पैसे देंगे। तो इस तरह से ये वस्तु विनिमय हुआ करता था कि एक वस्तु को देकर दूसरी वस्तु को ले लिया जाता था, ठीक है।
इसी तरह से देखिए कसर, नाजुक, है ना? तो ये जो आपको यहाँ पे दिए गए हैं, इनको आप पढ़ लेंगे, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, ये शब्दार्थ है, आप इन्हें लर्न करेंगे ताकि आपकी हिंदी बेस्ट हो जाए। इसके अलावा मैं आपकी मैथ्स की, साइंस की, इंग्लिश की, हर सब्जेक्ट की वीडियो अपलोड करूँगी, तो आप लोग रेडी रहें पढ़ने के लिए। चलिए अब इसके क्वेश्चन आंसर देख के वीडियो फिनिश करते हैं। अब देखिए, यह आपका पहला प्रश्न दिया गया है, बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से जाना क्यों पसंद करता था, ठीक है, और बदलू को मामा ना कहकर काका ही क्यों कहता था। तो देखिए इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे कि बचपन में जो लेखक था वो अपने मामा के गांव चाव से जाना इसलिए पसंद करता था क्योंकि मामा के गांव में लाख की चूड़ियाँ जो बनाते थे ना, बदलू काका जो थे वो उसको गोलियां भी बना के दिया करते थे, ढेर सारी रंग बिरंगी लाख की गोलियां देते थे, जिसके बाद वो उनसे खेलता था, ठीक है, इसलिए उसे वहाँ जाना बहुत पसंद था। और वो काका इसलिए कहता था क्योंकि वहाँ के जो गांव के बच्चे थे ना, वो सब उन्हें काका कहा करते थे, इसी वजह से वो भी उन्हें काका कहता था। अब यह आपका दूसरा प्रश्न आता है, वस्तु विनिमय क्या है और ये विनिमय की जो प्रचलित प्रसिद्ध है ये क्या है, ये आपको बताना है। तो अभी मैंने आपको बताया कि वस्तु विनिमय का मतलब होता है एक वस्तु के बदले देकर दूसरी वस्तु को ले लिया जाए, जिसमें वस्तु के लिए आपको कोई भी तरह की कीमत या पैसे नहीं चुकाने पड़ते, बस एक वस्तु ली जाती है और दूसरी वस्तु दी जाती है, ठीक है। लेकिन जब से मुद्रा का चलन हो गया है, यानी मुद्रा माने आपकी करेंसी, जब से आपकी करेंसी आ गई है तब से ये चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन यहाँ आपको लिखा है, मशीनी युग ने कितने हाथ काट दिए, इस पंक्ति में लेखक ने किस व्यवस्था की ओर संकेत किया है। तो देखिए मैंने भी आपको ये भी बता दिया था कि मशीनी युग से मशीन के आने की वजह से जो हाथ के कारीगर थे, जो छोटे-छोटे काम करने वाले लोग थे, कुटारी उद्योग वाले लोग थे, जो घर के अंदर काम किया करते थे, उन सब के काम ठप हो गए। तो इसलिए ये एक मुहावरे के तौर पे इस्तेमाल किया गया है कि मशीनी युग के आने से जो छोटे-छोटे काम करने वाले हैं उनके ठंडे छिन गए हैं, इसलिए उनके हाथ कट गए हैं। जो काम वो अपनी पीढ़ियों से करते चले आ रहे थे, जिसमें उनको परफेक्शन हासिल थी, वो चीज़ें उनसे छिन गई हैं, जिसके बाद वो लोग बेरोज़गार हो गए। तो देखिए यहाँ लिखा है मशीनों ने लोगों को बेरोज़गार बना दिया है, ठीक है। तो आप ये आंसर लिख सकते हैं, मैं आपको सारे आंसर दिखाऊंगी, बेफिक्र रहें आप लोग। देखिए यहाँ आपको चौथा क्वेश्चन दिया गया है, बदलू के मन में ऐसी कौन सी व्यथा थी जो लेखक से छिप ना रही ना सकी, ठीक है। तो अब कौन सी ऐसी व्यवस्था थी जो मतलब एक सिचुएशन थी उसके दिमाग में, तो ये हमने आपको बता दिया था कि उसको जो मेन प्रॉब्लम थी वो कांच की चूड़ियों से थी। क्यों? क्योंकि कांच की चूड़ियाँ जल्दी से बन जाया करती थी, जल्दी से बनने के कारण वो सस्ती भी होती थी, और क्योंकि वो मशीनों से बनती हैं इसलिए वो बहुत नाजुक और बहुत खूबसूरत हुआ करती थी। तो लोग अब उसकी लाख की चूड़ियों की जगह, बदलू की लाख की चूड़ियों की जगह पे कांच की चूड़ियाँ पसंद करते थे, और इसी के चक्कर में उसका व्यवसाय यानी उसका जो बिज़नेस था वो बिल्कुल ठप हो गया था, ठीक है। और यही चीज़ें जो हैं वो लेखक से नहीं छुपी, ठीक है। और उसको लेखक को इस बात का अंदाज़ा हो गया कि वो बेचारा परेशान है।
नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, फिफ्थ क्वेश्चन, मशीनी युग से बदलू के जीवन में क्या बदलाव आया? तो आप ये आसानी से लिख सकते हैं कि मशीनी युग से बदलू के जीवन में बहुत सारा बदलाव आया कि सबसे बड़ा जो है कि उसका धंधा ही ठप हो गया, यानी उसका व्यवसाय बिल्कुल ही बंद हो गया और वो बेरोज़गार हो गया। ठीक है, काम ना करने की वजह से उसका शरीर भी ढीला हो गया था, हाथ पैर भी बिल्कुल बेकार हो गए थे और बीमार लगने लगा था। और ये बिल्कुल ज़ाहिर सी बात है, अगर आप अपने आप को रेस्ट के लिए डाल देंगे ना कि अरे मुझे कुछ नहीं करना, तो आप बीमार पड़ते चले जाएंगे। अपने आप को एक्टिव रखें, पढ़ाई करें, खेलें कूदें, फिट एंड फाइन रहेंगे। और जहाँ आपने अपने आप को ढेल में डाला वहीं आप बीमार पड़ जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ आपका सिक्स क्वेश्चन दिया गया है, लाख की वस्तु का निर्माण भारत के किन राज्यों में होता है? लाख से चूड़ियों के अतिरिक्त क्या-क्या चीज़ें बनती हैं ज्ञात कीजिए। तो देखिए, ये लाख की जो चूड़ियाँ हैं इसका सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल है, उत्पाद है, वो उत्तर प्रदेश में होता है, ख़ास तौर से ये आगरा वगैरह के करीब, वहाँ ये चीज़ें ज़्यादा होती हैं, चूड़ियाँ वगैरह। तो इससे आपकी लाख की चूड़ियाँ बनती हैं, लाख की मूर्तियाँ होती हैं, गोलियाँ बनती हैं, सजावट की वस्तुएँ बनती हैं। इसके अलावा लाख के नेकलेस वगैरह भी बनाए जाते हैं, जो होते हैं ना लाख के नेकलेस बनते हैं, और आपके बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, लाख के बर्तन वगैरह भी बनाए जाते हैं। ठीक है ना। और जो आपकी तस्बीह वगैरह होती है ना, आपने सुना होगा, वो जो माला है जिस पे हम लोग जपते हैं, जो माला, वो भी लाख से बनाई जाती है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो लाख से बनाई जाती हैं। अब आता है आपका भाषा की बात, यही आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, तो हम यही कराएंगे आपको। तो इसमें आपको पहला क्वेश्चन दिया है कि बदलू को किसी बा-, किसी बात से चिढ़ थी तो कांच की चूड़ियों से, और बदलू स्वयं कहता था जो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है, लाख की चूड़ियों में वह संभव नहीं है। मतलब वो चिढ़ता भी था और उसको पसंद भी थी। तो ऐसा क्या था? ये पंक्तियाँ बदलू की दो प्रकार की मनोदशा को सामने लाती हैं। जाहिर सी बात है, एक तरफ तो ये दिखा रहा है कि उसे चिढ़ है, दूसरी तरफ वो उसी चीज़ की तारीफ़ कर रहा है, है ना। दो प्रकार की मनोदशा सामने आ रही है। दूसरी पंक्ति में उसके मन की पीड़ा दिख रही है, उसमें व्यंग भी है, ठीक है, हारे हुए मन से, दुखी मन से, ठीक है। लेकिन अगर हम पहले उसकी बात करें तो उसमें अच्छी बात भी दिख रही है। तो देखिए यहाँ पे बात ये है सिर्फ कि असलियत में इंसान जो है ना, एक ख़ास तौर से एक अच्छा इंसान जिसके दिल में कोई बुराई ना हो, उसकी बात अगर मैं करूँ तो हम ये सोचते हैं, हम ये मान के चलते हैं कि ठीक है, हम अपनी बुराई को और अपनी जो हमारी कमज़ोरी है उसको एक्सेप्ट करेंगे, लेकिन हम किसी दूसरे को ज़बरदस्ती नीचे नहीं गिराएंगे, है ना। ठीक है, उसने माना कि वो जो कांच की चूड़ियाँ हैं वो वो नहीं बना सकता हाथ से, क्यों? क्योंकि वो मशीन से बनेंगी, ठीक है। लेकिन वो साथ में इस बात को भी एक्सेप्ट करते हैं कि क्योंकि वो मशीन से बनाई जाने वाली चूड़ियाँ हैं तो वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत होती हैं, इसीलिए लेडीज़ उन्हें पसंद करती हैं, ठीक है।
तो इस तरह से आप ये आंसर लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ आपको दिया गया है, बदलू कहानी की दृष्टि से एक पात्र है और भाषा की बात अगर व्याकरण की दृष्टि से देखिए तो संज्ञा है, ज़ाहिर सी बात है। बदलू सिर्फ एक कैरेक्टर है, बदलू सिर्फ और सिर्फ एक संज्ञा है, एक नाम है, ठीक है। किसी व्यक्ति, किसी वस्तु, स्थान, विचार, भाव को हम संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं, आप सब जानते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। अब उदाहरण में आप वर्कशीट में जान चुके हैं कि व्यक्तिवाचक जैसे भी किसी चीज़ का नाम या कोई भी मेन चीज़ उसे आप व्यक्तिवाचक कहते हैं। जातिवाचक में क्या आ जाएगा, किसी का चित्र, स्वभाव, वज़न, आकार, ठीक है। भाववाचक में किसी के भाव के उसकी फीलिंग्स क्या है, गुस्सा आ रहा है, नाजुकी, ये ये सारी चीज़ें जो हैं ये उसके भाववाचक में आ जाती हैं, ठीक है। तो अब यहाँ आपको बताना है कि पाठ से आपको देखिए लिखा है पाठ से तीन ऐसी संज्ञा आपको चुननी है। जैसे व्यक्तिवाचक में हमने चुन लिया बदलू, बेलन और मचिया, ठीक है। जातिवाचक में हमने चुन लिया आदमी, मकान और शहर, ठीक है। ऐसी भाववाचक में हमने क्या चुन लिया, स्वभाव, रुचि और व्यर्थ, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हो। और ये अब आपका इसका लास्ट क्वेश्चन है, लिखा है यहाँ पे गांव की बोली में कई शब्दों के उच्चारण बदल जाते हैं। उच्चारण माने जो हम तलफ़्फ़ुज़ इस्तेमाल करते हैं, जो प्रोनाउंसिएशन होती है, है ना। तो क्या होता है, प्रोनाउंसिएशन चेंज हो जाती है जब आप गांव के लैंग्वेज में जाते हैं, ठीक है। जैसे समय, समय को हम इंग्लिश में अगर, ओ सॉरी उर्दू में अगर सही लफ्ज़ में बोले तो उसे हम बोलते हैं वक्त, बड़े काफ से वक्त, ठीक है। लेकिन जब आप गांव में जाएंगे तो वहाँ वा की जगह पे एक तो बा हो जाएगा और फिर बड़े काफ की जगह पे छोटा काफ हो जाएगा, तो वक्त बोलेंगे वो लोग, ठीक है। उम्र यानी आयु, तो वहाँ पे वो उम्र को रा आधा ना लेके पूरा बोल देंगे, उम्र कहेंगे, है ना। इसी तरह से और बहुत सारे शब्द ऐसे होते हैं जो किसी गांव में जाके, क्योंकि वहाँ की जो बोली होती है ना वो टूटी फूटी होती है, तो वो बदल जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको निकालना है। जैसे इंसान है, इंसान को मनुष्य, है ना, रंज, दुख, अब ये गम, गम नहीं होता, गम होता है, है ना। इसी तरह से ये आप तो आप इसे कर सकते हैं, ज़िंदगी, है ना, या औलाद, संतान, तो ये वर्ड्स ऐसे हैं जो चेंज हो जाते हैं, ठीक, कर लेंगे। चलिए, तो मैं उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आप लोगों को वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी, सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके साथ साथ मैं आपको सिक्स टू एट क्लास के ऑल सब्जेक्ट को पढ़ाने वाली हूँ। अगर आपके कोई कज़न्स, भाई बहन जो भी हैं, आप उनके साथ इसको शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.